नमश्रा दोस्तों आज जिस स्टॉक की चर्चा मैं करने वाला हूँ वो आपकी स्क्रीन में देख रहा होगा दोस्तों स्टॉक का नाम है यस बैंक और यस बैंक के वाटर वन के अपडेट्स आए मैं वो तो शेर करूंगा ही और अपडेट्स के बाद जो एचीज बहुत यह अब आप कह सकते हैं थोड़े से टफ होते हो दिखाई देंगे चाहिए वो नेट इंटरेस्ट मार्जन को लेकर के हो या ओवराल बिजनस में हो लेकिन जो ट्रेंड कही है और ट्रेंड कही है दोस्तों किन्हों ने जो प्रशांद कुमार जी है जो बैंक के अमडी है उ आप निवेश की सोच रहें तो एक एक वीडियो आपको जरुर जरुर देखना चाहिए ठीक है तो देखे यस बैंक लिप्टेट लास्ट्रेंग सेशन में आप देखे कल के सेशन में लगबग दो प्रतिशत के आसपास की किरावट हुई है ठीक है तो अब सीधा में लेके चलता हो कि आखिर वो अपडेट किया है तो देखिए तो देखिए यस बैंक क्यों लोंस अडवांस इस राइस 7.7% एर ओन ये और डिपॉजिट साड़े तेरा परसंट का जंप है इसमें ओके बात कर थो दीप जा करके तो यहां लिखा है बई सक वेंस्टे को रिपोर्ट कर जंप है यह यह लोंस आडवांस इसमें तो रुपीज दो लाग करूर कैस बास का ठीक है पोर दो लाग करूर से जाधा हिये एंद जून 30 के फिगर आप बेखेंगे धिया तो ओन कार्टर मात्र पॉंट बाट परसंट जंप है इसम पर और जो अडवांस बाट है नोंट परसेंट कोर्टर कोर्टर राइस the numbers are provisional and were announced before the market opening time the company will be declaring its quarterly letter in the current quarter ठीक है by company earning release करेगे थोड़े इस quarter के थोड़े letter मात में यानि थोड़े लेट में आप कह सकते हैं रिपोर्ट करेगे और क्यों लेट करेगे क्योंकि अभी तक उन्होंने अपडेट नहीं देट के अगर आप ऑफिशल वेबसाइट याएं बेसी की वहां पर कॉर्परेट में क्लिक करके जो रिजर्ट सेक्शन में जाएंगे तो अभी यह इस बात की चर्चा उन्होंने नहीं किया नहीं बताया है अभी ठीक है आगे चलते हैं थोड़े नंबस में दोस्तों तो आप पाएंगे यहां पर देखिए जो टेपॉजिट है उसमें 30.5% का जम्प ही एर ओन ये ठीक है इतने में इन कॉर्टर इन जून कॉर्टर फ्रॉम रूपीस इतना सा लास्ट एर में और ये पॉइंट 9% का जंप है यह कंपनी ने अपनी जो एक्सजेंज फाइनिंग की वो का है कासा आप देखेंगे तो 64,528 करोड रूपीस में रहा है इन दे जून कोड़र अगेंस 66,903 करोड इन दे माच कोड़र में यानि यह डाउन हुआ है दोस्तों 3.6% यानि कासा में कमजोरी आई है और आप समझें कासा में कमजोरी आना मुझे थोड़ा सा एक चिंता जनग बात रखती है हाँ, येर ओन येर देखेंगे 8-4% की जंप है जो कि मैं कहूंगा ठीक है बड़ क्वाटरन क्वाटर थोड़ा सा आप कमजोरी है पूरे के पूरे बाजार के बैंक की बात नहीं कर रहा पूरे के पूरे बाजार के लिए ठीक है आप यहां पाएंगे कि credit to deposit ratio ना 91.3% रहा है जून कॉर्टर का compared with 96.4% एक साल पहले और 92% मार्च 2023 हाँ, quarter on quarter देखेंगे तो हाप ए गिरावट है आप कह सकते हैं इन चीज़ों में नाव देखेंगे याज बैंक का शेयर रैली भी कर चुक है पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से हैव गिवन और तैटीस परस्टन रेटन पिछले एक साल में और रडी यह कर चुका है दूस्तों लेकिन आप देखें पिछले काफी समय से कंसा लडी भी कर रहा है ये भी आपको समझ में आ रहा होगा लेकिन ये वीडियो न मेरे को सबस्ट में आपके सकते हिए वीडियो मैंने बनाया वह सब तीन लाइन के लिए वीडियो था ठीक है क्या लाइन है आप कर रहा है क्रेट गोट 15-20% की फिनेशल 24 में ठीक है ये चीज हो गया कि हां हम ये चीज करेंगे कि हमको यह लग रहा है कि क्रेट गोट 15-20% रहेगी फिनेशल 24 में कुमार है टोल्ड कुमार जी ने कहा था CNBC TV 18 that retail segment was growing faster than corporate and he expected this trend to continue जी हां यस बैंक का जो exposure है वो retail में लगातार बढ़ते चला जा रहा है और वहां से जो growth है हो बहुत आठी अच्छी दिखाई दे रही है और यह कहने भी in long term में ये trend भी हम को अच्छा देगेगा retail would form 50% of the loan in future इन्होंने आगे कहा कि 50% total हम retail loan को देंगे देखे yes bank के लिए growth एक important चीज है बट जो सबसे दा important है कोई भी mishap कोई भी बड़ी NPA जेल नहीं सकता ये bank तो company को growth और आप कह सकते MPS की एक बहुत कठें डगर से होकी गुजरना है और जो आने वाला समय न दोस्तों जो आप कह सकते हैं अगर monsoon खराब होता है और slow down होता है तो ये चीज और भी ज़दा tough होने चली जाने वाली है और ज़दा complicated होने होती होती जाने वाली है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि yes bank में आप निवेश रप कर रहे हैं तो ये चीज को please ध्यान में रखिए एक बड़ी picture को कि problem अभी क्या है yes bank की yes bank no doubt भाद अच्छा कर रहा है प्रशान कुमार जी ने मैं कहुँगा कई हद तक कई कई जगों में miracle करके दिखाया बट अभी भी चीज़े शांत नहीं हुई दोस्तों problem है वो निवेश जग जो एक आप कह सकते हैं risky investor हैं वही please yes bank में निवेश करें बाकी से थोड़ा समय कहुँगा दूर बैट करके अगर आप रिस्क नहीं ले सकते हैं क्योंकि पिछले कुछ समय एक मैंने comment पढ़ा था मेरी वीडियो में आथा gland farm में आपने कहा था निवेश करने को मैं first गया हूँ और this and that मैंने उसका reply नहीं दिया क्योंकि देखिए मुझे चीज अच्छी लग रही yes bank जिस तरह trend चल रहा है जिस तरह से प्रशान कुमार जी काम करें बट जो dark cloud है वो अभी भी उपर मन रहा है दोस्तों yes bank के और जिस तरह से competition लगातर बढ़ता चला जा रहा है खास करके retail में हर एक bank आज के समय में retail पर focus कर रहा है दोस्तों maximum time तो ऐसे में जो competitive intensity वो लगातार बढ़ती चले जा रही है और देखे जिस प्रकार से कासा को ले करके bank के उपर जंग छड़ी हुई है यानि अपने current account savings account को बढ़ाने के लिए yes bank में साफ साफ कमजोरी देखने को मिल रही है और मैं आपको दादू IDFC first bank ने अपना जो interest rate व यह चीज़ से हम deny नहीं कर सकते तो please yes bank में निवेश कर रहे हैं बहुत ज़्यादा सोचें एक छोटा सा वीडियो था yes bank के उपर बहुत ज़्यादा बाते हो रही थी quarter one के अपडेट्स के बारे आपका क्या कहना है करके तो मुझे लगा बही मुझे बताना चाहिए तो यहा हुआ